नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। क्रूज रेव पार्टी के खुलासे के बाद प्रदेश के राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज है। राकपा नेता मंत्री नवाब मलिक एक एक कर बम फोड़ रहे हैं। आज पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस धमाका करने उतरे। इसी बीच मुंबई पुलिस की विशेष जांच टीम ने एन सी बी के दक्षिण मुंबई कार्यालयों के सी सी टी वी फुटेज मांगे। ड्रग्स ऑन क्रूज मामले में एन सी बी टीम के खिलाफ जबरन वसूली के आरोपों की यह समांतर जांच की प्रक्रिया का हिस्सा है। उधर अमिताभ बच्चन के घर लगी एक पेंटिंग में सांड की चर्चा खास है। इस पेंटिंग की कीमत करीब चार करोड़ बताई जा रही है। बहरहाल देश के मशहूर उद्योगपति मुकेश अंबानी का घर एंटीलिया फिर चर्चा में है। इस घर का पता पूछने वाले दो लोगों में से एक की पहचान हो गई है। मुंबई पुलिस ने उसे जांच के लिए बुलाया है। इसी बीच पुणे के पिसौली स्थित दगड़े बस्ती में एक फर्नीचर गोदाम में भीषण आग लग गई। लगभग तीन घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने राज्य सरकार में मंत्री नवाब मलिक पर अंडरवर्ल्ड से संबंध होने के आरोप लगाए हैं। फडणवीस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुंबई सीरियल ब्लास्ट के आरोपियों का जिक्र किया। उन्होंने आरोप लगाया कि मलिक ने धमाके के आरोपियों से जमीन खरीदी थी। भाजपा नेता ने कहा कि दावे से जुड़े दस्तावेज वो सही अधिकारियों और राकंपा प्रमुख शरद पवार को सौंप देंगे। देवेंद्र फडणवीस ने मंगलवार को शाहब अली खान, मोहम्मद सलीम पटेल, सरदार खान समेत कई नामों का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि नवाब मलिक का अंडरवर्ल्ड के लोगों के साथ लेना देना है, जो वर्ष तिरानवे मुंबई धमाकों के आरोपी ठहराए गए थे। उन्होंने दोषियों से बाजार से कम भाव में जमीन खरीदी। उन्होंने सवाल किया, क्या यह डील टाडा के तहत अहम जमीन को जब्त होने से बचाने के लिए की गई थी? भाजपा नेता ने कहा कि ऐसी चार जमीनें हैं जिनके तार अंडरवर्ल्ड से जुड़े हुए हैं। उनके आरोपों का सिलसिला जारी है। याद रहे, नवाब मलिक ने देवेंद्र फडणवीस पर बेहद संगीन आरोप लगाए थे। मलिक ने कहा था कि मुंबई, महाराष्ट्र और गोवा में ड्रग्स का कारोबार देवेंद्र फडणवीस के संरक्षण में किया जा रहा है। फडणवीस ने मलिक के आरोपों के बेबुनियाद ठहराते हुए कहा था कि नवाब मलिक ने एक फूलझड़ी दिवाली के पहले जलाई है, दिवाली के बाद धमाका बी जे पी करेगी। फडणवीस के धमाके का यह ट्रायल माना जा रहा है।
मुंबई पुलिस की विशेष जांच टीम ने एन सी बी के दक्षिण मुंबई कार्यालयों के सी सी टी वी फुटेज मांगे हैं। मुंबई पुलिस के सूत्रों ने बताया कि एन सी बी को फुटेज उपलब्ध कराने के लिए औपचारिक रूप से कहने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उन्होंने दो अक्टूबर की रात तक की तारीखों के फुटेज मांगे हैं, जब आर्यन खान और अन्य आरोपियों को ड्रग्स मामले में एन सी बी कार्यालय में लाया गया था। बता दें कि यह टीम ड्रग्स ऑन क्रूज मामले में एन सी बी टीम के खिलाफ जबरन वसूली के आरोपों की समांतर जांच कर रही है। इसमें बॉलीवुड मेगास्टार शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान आरोपी हैं। इसी बीच मंगलवार को महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल के आधिकारिक आवास पर एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई गई। मुंबई पुलिस आयुक्त हेमंत नगराले और संयुक्त सी पी कानून व्यवस्था वी नांगरे पाटिल एन सी पी प्रमुख शरद पवार के साथ इस बैठक का हिस्सा थे। सूत्रों ने बताया कि अन्य घटनाक्रमों के अलावा समीर वानखेड़े के खिलाफ आरोपों में एस I T की प्रगति पर भी चर्चा की गई। एन सी बी के स्वतंत्र गवाह प्रभाकर सेल ने दावा किया था कि उसने एन सी बी के गवाह के पी गोसावी को पच्चीस करोड़ रुपए के भुगतान सौदे पर चर्चा करते हुए सुना था, जब इस मामले के सिलसिले में एन सी बी द्वारा आर्यन खान को गिरफ्तार किया गया था। गोसावी को बाद में पुणे पुलिस ने धोखाधड़ी के एक मामले में गिरफ्तार किया था। अमिताभ बच्चन लाखों लोगों के दिलों पर राज करते हैं, इसीलिए उनकी हर अदा प्रशंसकों के लिए खास होती है। इन दिनों उनकी दिवाली की फैमिली फोटो सोशल मीडिया पर वायरल है। इनमें एक खास तस्वीर के बहुत चर्चे हैं। इसमें अमिताभ बच्चन अपने परिवार के साथ बैठे हैं और पीछे एक पेंटिंग दिख रही है। इस पेंटिंग में चलता हुआ सांड दिख रहा है। पेंटिंग की कीमत करोड़ों रुपए है। यह बात तो कई दिनों से खबरों में है। अब इस पेंटिंग को रखने के लिए ज्योतिष और धार्मिक महत्व के भी चर्चे हो रहे हैं। कई लोग घर की दीवार पर चलते सांड की पेंटिंग लगाने के फायदे भी बता रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक यह बुल आर्ट जाने माने पंजाबी आर्टिस्ट मंजीत बावा की है। वह सूफी, स्पिरिचुअल और जानवरों से जुड़ी पेंटिंग्स बनाते थे। इसकी कीमत चार करोड़ रुपए बताई जा रही है। अमिताभ बच्चन के ही पोस्ट पर एक यूजर ने लिखा है कि सांड की पेंटिंग शक्ति, सामर्थ्य, गति और सकारात्मकता की प्रतीक है। इसे ऑफिस या घर पर रखने से फाइनेंशियल सिचुएशन भी अच्छी होती है। इससे लाभ, सफलता और समृद्धि आती है। यह घर के लोगों को नकारात्मक ऊर्जा से भी बचाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक वास्तु एक्सपर्ट ने भी बताया कि ऐसी पेंटिंग घर पर रखने पर घर पर फिजूल झगड़े नहीं होते और सांड का मूवमेंट जीवन में उन्नति को दर्शाता है। देश के मशहूर उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया का पता पूछने वाले दो लोगों में से एक की पहचान हो गई है। मुंबई पुलिस ने कहा कि पहचान किए गए शख्स को जांच के लिए बुलाया गया है। पुलिस ने शख्स के बारे में बताया कि वह गुजरात का रहने वाला है और टैक्सी चलाता है। अभी तक उसके पास से कुछ भी संदिग्ध चीजें बरामद नहीं हुई है।
बता दें कि दो संदिग्ध यात्रियों के पास थैले होने और उनके द्वारा एंटीलिया का पता पूछे जाने के बाद एक टैक्सी चालक ने इसकी सूचना पुलिस को दी थी। एक अधिकारी ने कहा कि टैक्सी चालक दक्षिण मुंबई में किला कोर्ट के पास खड़ा था, तभी एक कार आई और उसमें सवार लोगों ने अंबानी के आवास का पता पूछा। अधिकारी ने टैक्सी चालक के हवाले से बताया कि कार में सवार दोनों यात्री उर्दू में बातचीत कर रहे थे और उनके पास दो थैले थे। पुलिस अब टैक्सी चालक के दावे का सत्यापन कर रही है। एक वरिष्ठ अधिकारी स्थिति की निगरानी कर रहे हैं। उल्लेखनीय है कि इस साल फरवरी में एंटीलिया के बाहर एक संदिग्ध वाहन पाया गया था, जिसमें जेलेटिन की छड़ें मिली थी, जिसके बाद की कहानी उलझती ही चली गई और आज तक उसका पूरी तरह से खुलासा नहीं हो पाया। पुलिस महकमे को इस मामले में कटघरे में खड़ा होना पड़ा। यहां तक कि तत्कालीन गृह मंत्री अनिल देशमुख को इस्तीफा भी देना पड़ा। पुणे के बिसौली स्थित दगड़े बस्ती में एक फर्नीचर गोदाम में मंगलवार सुबह भयानक आग लग गई। लगभग तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद दमकल की टीम को आग पर काबू पाने में सफलता मिली। घटना के बारे में पता चलते ही पुणे व पी एम आर डी ए की चौदह दमकल गाड़ियां घटनास्थल पर पहुंची। इस गोदाम के मालिक ने गोदाम को दो लोगों को किराए पर दिया था। लगभग पैंतीस से चालीस हजार वर्ग फीट के इस गोदाम में रात के समय कोई नहीं था। गोदाम में सभी लकड़ी का सामान था, इसलिए आग पूरी तरह से फैल गई। दमकल टीम की गाड़ी घटनास्थल पर पहुंची, तब तक आग ने भयानक रूप धारण कर लिया था। आग की तीव्रता इतनी थी कि उस पर पानी का फव्वारा डालने के लिए भी दमकल की टीम को आगे बढ़ना संभव नहीं हो पा रहा था। दमकल के जवानों को आग पर काबू पाने में कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। सुबह साढ़े छह बजे के आसपास आग पर काबू पाया गया। आग कैसे लगी इसकी जानकारी सामने नहीं आई। अधिकारी प्रकरण की जांच तो कर रहे हैं, साजिश की बू अभी तक सामने नहीं आई है, इसीलिए शॉर्ट सर्किट कारण बताया जा रहा है। अग्निशमन अधिकारियों के अनुसार बीमा लाभ से लेकर षड्यंत्र के नजरिए से भी तहकीकात की जा रही है।
महाराष्ट्र के अहमदनगर के बाद मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में एक अस्पताल में आग लगने से आई सी यू में भर्ती चार बच्चों की मौत हो गई। इसी बीच बिहार में राजनीतिक क्षेत्र से स्तब्ध करने वाली जानकारी सामने आई। सौ वर्तमान विधायकों की संपत्ति इनकी स्वघोषित संपत्ति के मुकाबले गलत पाई गई। तो उपभोक्ता सामान बनाने वाली कंपनियों को अब अपने उत्पादों के पैकेट पर अधिकतम खुदरा मूल्य अर्थात एम आर पी के साथ साथ यूनिट सेल प्राइस अर्थात यू एस पी भी लिखना होगा। उधर मंत्रालय से जुड़े एक सूत्र ने बताया कि पांच वर्ष बाद नोटबंदी का सकारात्मक असर भी साफ तौर पर देखा जा रहा है। इसके अलावा यू पी में एक पुलिस अधिकारी को आशिक मिजाजी भारी पड़ गई।
कथित दूसरी पत्नी ने थाने पहुंचकर तीसरी महिला से संबंध रखने का आरोप लगाते हुए हंगामा कर दिया। हवलदार का डंडा खींच पिटाई भी की। देश के इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
भोपाल में सरकार द्वारा संचालित कमला नेहरू चिल्ड्रन हॉस्पिटल में सोमवार रात आग लगने से यहां भर्ती चार बच्चों की मौत हो गई। एक अधिकारी ने बताया कि आग अस्पताल की तीसरी मंजिल के एक वार्ड में लगी, जहां आई सी यू है। पुलिस के अनुसार रात करीब नौ बजे आग लगी। जानकारी मिलते ही आग बुझाने के लिए दमकल के आठ से दस गाड़ियां मौके पर भेजी गई। अस्पताल की तीसरी मंजिल पर पीडियाट्रिक वार्ड में आग लग गई थी, जहां छोटे छोटे बच्चे भर्ती थे। बाहर उनके परिजन मौजूद थे, लेकिन उन्हें कोई जानकारी नहीं दी जा रही थी। आक्रोशित परिजनों को संभालने में पुलिस और अधिकारियों को काफी मुश्किलें आई। कुछ परिजनों ने अस्पताल के कर्मचारियों पर लापरवाही के आरोप भी लगाए। उनका कहना है कि आग लगने के तुरंत बाद बच्चों को बचाया जा सकता था, लेकिन कर्मचारी खुद को बचाने में लग गए। बाद में जब बच्चों को बचाने की कोशिश शुरू हुई, तब तक आग गंभीर रूप ले चुकी थी और अंदर धुआं भर गया था। आग पर काबू पाने की पुष्टि होने के काफी देर बाद तक परिजनों को कोई जानकारी नहीं दी गई। इसके चलते परेशान दिखे। एक महिला जो पहले भी अस्पताल के अंदर थी, उसने बताया कि कमरे के अंदर काफी धुआं था। छत्तीस बच्चों को वहां से सुरक्षित निकाल लिया गया। बता दें कि कमला नेहरू चिल्ड्रन हॉस्पिटल हमीदिया अस्पताल का हिस्सा है, जो राज्य की सबसे बड़ी सरकारी चिकित्सा सुविधाओं में से एक है। पिछले वर्ष हुए बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान सभी उम्मीदवारों ने अपने अपने हलफनामे में संपत्ति का ब्यौरा दिया था। जीते हुए सभी माननीयों की संपत्तियों की जांच का आदेश चुनाव आयोग ने आयकर विभाग को दिया था। इसकी समुचित रिपोर्ट तैयार कर चुनाव आयोग को भेजी जाएगी। जिन सौ विधायकों की संपत्ति इनके स्वघोषित संपत्ति के मुकाबले गलत पाई गई है, उन्हें आयकर विभाग ने नोटिस भेजा है। इनसे घोषणा पत्र और हकीकत में संपत्ति में अंतर का कारण पूछा गया। सभी विधायकों को नवंबर के अंत तक जवाब देने को कहा गया। हालांकि कुछ विधायकों ने इसके लिए अतिरिक्त समय की मांग भी की। समय सीमा बीतने के बाद भी कोई विधायक अपने हलफनामे में गलत तरीके से घोषित संपत्ति का सटीक कारण नहीं बता पाएंगे तो उनसे पूछताछ भी हो सकती है। साथ ही इसकी विस्तृत रिपोर्ट चुनाव आयोग को सौंपी जाएगी। इसके बाद चुनाव आयोग से प्राप्त दिशा निर्देश के आधार पर कार्रवाई की जाएगी। कुछ विधायकों की वास्तविक आय उनकी ओर से घोषित आय से कई गुना ज्यादा है। फिलहाल ऐसे लोगों की खास तौर से जांच चल रही है। जिन सौ विधायकों की गलत संपत्ति का ब्यौरा पकड़ा गया है, उनके पिछले तीन चार सालों के आयकर रिटर्न की भी जांच की गई है। इसमें तुलना करने पर कई स्तर पर गड़बड़ी सामने आई है। उपभोक्ता सामान बनाने वाली कंपनियां वस्तुओं की कीमतों को लेकर कस्टमर्स को झांसे में नहीं रख सकेगी। उन्हें अब अपने उत्पादों के पैकेट पर अधिकतम खुदरा मूल्य अर्थात एम आर पी के साथ साथ यूनिट सेल प्राइस अर्थात यू एस पी भी लिखना होगा। फिलहाल आटे चावल की बोरी या बिस्कुट के पैकेट से यह पता लगा पाना कठिन है कि वह दूसरे उत्पादों के मुकाबले सस्ता है या महंगा, लेकिन अब अप्रैल महीने से महंगाई का आंकलन करना आसान हो जाएगा।
उपभोक्ताओं को खरीदी के संबंध में उचित फैसला लेने में मदद करने के साथ साथ उद्योग के कारोबारियों पर अनुपालन बोझ कम करने के लिए केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने विधि माप विज्ञान नियम दो हज़ार ग्यारह में संशोधन किया है। इसके तहत कंपनियों को पैकेट बंद सामान के पैक पर यूनिट सेल प्राइस को छापना जरूरी हो जाएगा। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि एक किलोग्राम से अधिक की मात्रा का पैकेट बंद सामान बेचने वाली कंपनियों को एम आर पी के साथ प्रति किलोग्राम या जिस भी इकाई के हिसाब से बिक्री की जाएगी उसका यू एस पी को दर्शाना होगा। इससे ग्राहकों के बीच पारदर्शिता बनी रहेगी और वह निर्णय लेने में असहज महसूस नहीं करेंगे। देश में हुई नोटबंदी को पांच वर्ष हो गए हैं। आठ नवंबर दो हज़ार सोलह की रात आठ बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी घोषणा की थी और ये उसी रात बारह बजे से लागू हो गई थी। नोटबंदी का सबसे पहला और सबसे बड़ा मकसद आतंकियों और उन्हें वित्तीय मदद देने वालों की कमर तोड़ना था। इसके अलावा भ्रष्टाचार पर लगाम लगाना और लोगों को अधिक से अधिक डिजिटल पेमेंट के लिए जागरूक करना था। दिल्ली में मंत्रालय से जुड़े एक सूत्र ने बताया कि पांच वर्ष बाद नोटबंदी का सकारात्मक असर भी साफ तौर पर देखा जा रहा है। मौजूदा समय में प्लास्टिक मनी का प्रचलन तेजी से बढ़ा है। अधिकतर लोग डिजिटल पेमेंट की सुविधा का लाभ उठा रहे हैं। इसका एक असर ये भी देखने को मिला कि वित्तीय लेन देन में जो पारदर्शिता नोटबंदी के बाद देखने को मिली वो इससे पहले दिखाई नहीं देती थी। भीम ऐप, गूगल पे, पेटीएम, फोन पे जैसे कई ऐप आज हर किसी की जिंदगी से जुड़ चुके हैं। नोटबंदी के बाद देश के अधिकतर लोग, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को बैंकों से जोड़ा गया। सरकार से मिलने वाली वित्तीय मदद को सीधे उनके खाते में डाला गया। इससे लेन देन में पारदर्शिता के साथ साथ जरूरतमंदों को सीधी मदद की जा सकी। यू पी के कानपुर स्थित ग्वालटोली में तैनात अतिरिक्त एस एच ओ अरुण कुमार को आशिक मिजाजी भारी पड़ गई। फर्रुखाबाद निवासी कथित दूसरी पत्नी ने सोमवार दोपहर थाने पहुंचकर इंस्पेक्टर पर तीसरी महिला से संबंध रखने और कई दिन से होटल में उसके साथ रहने का आरोप लगाते हुए हंगामा कर दिया। थाने के बाहर दोनों में जमकर मारपीट भी हुई। इंस्पेक्टर ने दूसरी पत्नी को बाल पकड़कर घसीटा। वहीं दूसरी पत्नी ने पास खड़े सिपाही से डंडा छीनकर इंस्पेक्टर की धुनाई कर दी। इससे उनकी वर्दी फट गई। हाई वोल्टेज ड्रामे का पता लगने पर पुलिस आयुक्त ने इंस्पेक्टर को निलंबित कर मामले की जांच ए सी पी को सौंपी। अरुण कुमार मूल रूप से फिरोजाबाद जिले के सिरसागंज के रहने वाले हैं। वहां उनकी पत्नी और दो बच्चे हैं। पुलिस के मुताबिक फर्रुखाबाद के मऊ दरवाजा की रहने वाली मंजू कठेरिया कई वर्षों से अरुण के साथ कैंट स्थित सरकारी आवास में रहती है। पांच वर्ष पूर्व उसने अरुण के खिलाफ रेल बाजार थाने में दुष्कर्म का मुकदमा लिखवाया था। बाद में समझौता हो गया था। अब मंजू खुद को अरुण की दूसरी पत्नी बताती है। अरुण से नजदीकी संपर्क रखने वाले थाने के ही कुछ कर्मचारियों का कहना है कि अरुण ने पांच अन्य महिलाओं से भी शादी की है। वह शराब और शबाब का शौकीन है।
आज कौतूहल का क्षण रहा। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर दो सौ दिन बिताने के बाद चार अंतरिक्ष यात्री धरती पर वापस आए। चर्चा खास ये है कि ये अंतरिक्ष डायपर पहने हुए थे। उधर सगाई के चार साल बीत जाने के बाद आखिरकार पाकिस्तान की एक दुल्हन को शादी के लिए भारत आने की इजाजत मिल ही गई। इसी बीच अफगानिस्तान में बदले हालातों को लेकर दिल्ली में आठ देशों की दो दिवसीय बैठक बुलाई गई। कल बुधवार को होने वाली बैठक में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान के शीर्ष सुरक्षा अधिकारी भी शामिल होंगे। वहीं भारत के लिए चिंता की बात यह है कि चीन ने पाकिस्तान को पहली टाइप ज़ीरो फाइव फोर स्टील्थ युद्धपोत सौंपा है। दावा किया जा रहा है कि यह युद्धपोत आसानी से किसी भी रडार को चकमा दे सकता है। परेशानी श्रीलंका की भी बढ़ गई है। एक चीनी फर्म ने श्रीलंका सरकार से अपने फर्टिलाइजर नमूने के परीक्षण में लापरवाही के लिए साठ करोड़ रुपए की मांग की है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर दो सौ दिन बिताने के बाद चार अंतरिक्ष यात्री आखिरकार धरती पर वापस आ गए हैं। ये अंतरिक्ष यात्री स्पेस एक्स के क्रू ड्रैगन कैप्सूल के जरिए फ्लोरिडा के पास मैक्सिको की खाड़ी में उतरे। इनके डायपर पहनकर अंतरिक्ष से नीचे आने की खूब चर्चा हो रही है। दरअसल एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के अंतरिक्ष यान क्रू ड्रैगन का टॉयलेट खराब हो गया था, जिस कारण रास्ते में किसी भी परेशानी से बचने के लिए इन अंतरिक्ष यात्रियों को डायपर पहनकर यात्रा करने की सलाह दी गई थी। रात में धरती के वायुमंडल में प्रवेश करते समय घर्षण के कारण स्पेस एक्स का crew Dragon capsule thermal image में लाल दिखाई दे रहा था। लाइव थर्मल वीडियो इमेजिंग में यह कैप्सूल किसी उल्का पिंड की तरह दिखाई दे रहा था। समुद्र में उतरने के ठीक पहले कैप्सूल के पैराशूट खुल गए, जिस कारण इसकी रफ्तार घटकर चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच गई। अमेरिका, फ्रांस और जापान अंतरिक्ष यात्रियों को रविवार को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से निकलना था और सोमवार की सुबह उनका कैप्सूल मैक्सिको की खाड़ी में उतरने वाला था, लेकिन हवाओं की रफ्तार सुरक्षित सीमा से अधिक होने के कारण स्पेस एक्स ने अपने छह महीने के मिशन का समापन सोमवार दोपहर तक टाल दिया था। सगाई के चार साल बीत जाने के बाद आखिरकार पाकिस्तान की एक दुल्हन को शादी के लिए भारत आने की इजाजत मिल ही गई। सिंध प्रांत के सुकुर शहर की वंदना केसवानी पच्चीस साल की थी जब उनकी सगाई नागपुर के अनिल झमनानी से हुई थी। अब उनतीस साल की वो हो चुकी वंदना पिछले हफ्ते ही बॉर्डर पार कर भारत आई हैं। अनिल एक पाकिस्तानी नागरिक था जो अब भारतीय नागरिक बन गया है। शादी की तारीख तेरह दिसंबर तय की गई है। पाकिस्तान और भारत के संबंध तनावपूर्ण दौर से गुजर रहे हैं और कोरोना की वजह से बॉर्डर करीब एक साल तक बंद रहा, लेकिन वंदना और अनिल ने अपनी शादी के लिए इंतजार जारी रखा। भारतीय प्रवासियों के संगठन सिंधी हिंदी पंचायत के नेता राजेश झांबिया ने इस कपल का मामला उठाया।
मई दो हज़ार अठारह में इस जोड़े की सगाई हुई थी और एक साल बाद शादी की तारीख तय होने के बाद लड़की के परिवार ने भारत के लिए वीजा के लिए आवेदन किया। उस समय सर्जिकल स्ट्राइक हुई और भारत में एंट्री करने की कोशिश कर रहे पाकिस्तानियों को वीजा से इनकार कर दिया गया था। यह सिलसिला करीब एक साल तक चलता रहा। इसके बाद कोरोना की वजह से बॉर्डर बंद रहे। हाल ही में लड़के के परिवार को भारतीय नागरिकता मिली है। झांबिया ने कहा कि जुलाई में वंदना और उसके परिवार को हवाई मार्ग से आने की इजाजत मिली, लेकिन इसकी कीमत ज्यादा होने के कारण परिवार ने बॉर्डर खुलने का इंतजार किया। बीते तीन नवंबर को वंदना भारत आई। भारत ने पिछले दो दशकों में अफगानिस्तान पर तीन अरब डॉलर से ज्यादा खर्च किए हैं। यही वजह है कि भारत तालिबान राज कायम होने के बाद अफगानिस्तान के भविष्य की चिंता में विभिन्न मोर्चों पर सार्थक पहल कर रहा है। इसी क्रम में दिल्ली में आठ देशों की दो दिवसीय बैठक बुलाई गई। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल की अध्यक्षता में कल बुधवार को होने वाली बैठक में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान के शीर्ष सुरक्षा अधिकारी भी शामिल होंगे। अफगान संकट के बाद आतंकवाद, कट्टरपंथ और मादक पदार्थों के बढ़ते खतरों से निपटने में व्यवहारिक सहयोग के लिए साझा दृष्टिकोण की तलाश की जाएगी। पहले पाकिस्तान और अब चीन ने इस बैठक में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया है। फिर भी भारत चाहता है कि अफगानिस्तान के भूत, वर्तमान और भविष्य पर चर्चा वाले हर मंच पर उसकी भागीदारी सुनिश्चित हो, ताकि वो अपनी चिंताओं से न केवल दुनिया को वाकिफ करवा सके बल्कि इनके समाधान के लिए दबाव भी डाल सके। भारत ने साफ कहा कि तालिबान शासन के अधीन अफगानिस्तान को आतंकियों का पनाहगाह बनने नहीं दिया जा सकता। तालिबान राज में अल्पसंख्यकों, महिलाओं और बच्चों के अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए। भारत को हिंद महासागर में घेरने में जुटा चीन लगातार पाकिस्तान को नए नए हथियार दे रहा है। एक दिन पहले ही चीन ने पाकिस्तान को पहली टाइप ज़ीरो पाँच चार स्टील्थ युद्धपोत सौंपा है। दावा किया जा रहा है कि यह युद्धपोत आसानी से किसी भी रडार को चकमा दे सकता है। इसमें लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और एक मिनट में कई राउंड फायरिंग करने वाला अत्याधुनिक तोप भी लगा हुआ है। पाकिस्तान और चीन ने टाइप ज़ीरो पाँच चार युद्धपोतों के लिए साल दो हज़ार सत्रह में डील की थी। इस करार के तहत पहला पोत पिछले साल अगस्त में तैयार हुआ था। लगभग एक साल तक इसका समुद्री परीक्षण किया गया। इस युद्धपोत में अत्याधुनिक सरफेस, अपसरफेस और एंटी एयर हथियार लगे हुए हैं। इस युद्धपोत में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, एयर और जमीनी निगरानी के लिए उपकरणों और सेंसरों को लगाया जाएगा। इसके अलावा युद्धपोत में अत्याधुनिक युद्ध प्रबंधन सिस्टम लगा है, जिससे पाकिस्तानी नेवी की लड़ने की क्षमता कई गुना बढ़ जाएगी। यही नहीं, इस युद्धपोत के आने के बाद पाकिस्तान की समुद्री सुरक्षा और प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। चीन से मिल रहे युद्धपोत से पाकिस्तानी नौसेना बेहद घातक हो जाएगी, जो भारत के लिए खतरे की घंटी है। इसके अलावा चीन कई अन्य हथियार पाकिस्तानी नौसेना को दे रहा है। इसके लिए पाकिस्तान ने चीन के साथ सात अरब डॉलर की डील की थी। चीन द्वारा श्रीलंका को दूषित फर्टिलाइजर भेजने के बाद से दोनों देशों के बाद विवाद बढ़ता जा रहा है। अब चीनी फर्म ने श्रीलंका सरकार से अपने फर्टिलाइजर नमूने के परीक्षण में लापरवाही के लिए साठ करोड़ रुपए की मांग की। बता दें कि चीन द्वारा दूषित फर्टिलाइजर भेजने के बाद से श्रीलंका ने चीनी ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर के शिपमेंट पर रोक लगा दी है। बाद में श्रीलंका सरकार के अनुरोध के बाद भारतीय वायुसेना के दो ग्लोब मास्टर विमान चार नवंबर को फर्टिलाइजर की सप्लाई की थी। मामले को लेकर आठ नवंबर को दोनों देश के राजनयिक मिले हैं, लेकिन बातचीत किसी नतीजे पर नहीं पहुंचती दिखाई दे रही। चीनी फर्म ने श्रीलंका के कृषि विभाग की नेशनल प्लांट क्वारंटाइन सर्विस के अधिकारियों पर अपने परीक्षण में गलत नतीजे निकालने का आरोप लगाया। अक्टूबर में श्रीलंकाई अधिकारियों ने एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर ले जाने वाले एक चीनी जहाज पर रोक लगा दी थी। इसके बाद से चीन श्रीलंका से नाराज चल रहा है। चीन ने बदले की कार्रवाई करते हुए पीपल्स बैंक ऑफ श्रीलंका को ब्लैकलिस्ट कर दिया था और अब कंपनी से साठ करोड़ रुपए की मांग की है। बता दें कि people's bank of Sri Lanka Sri Lanka का दूसरा सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक है। इस बैंक ने चीनी कंपनी को अदालत के आदेश के बाद पेमेंट करने पर रोक लगा दी थी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।